हेलो, केषे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरी एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा अगर आप लोगों को eTaskbar तो दिख सकते यह आप़ तो आप लोगों को eTaskbar में जो है application को add करना है तो उसको आप लोग केसे add कर सकते हो प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् यहां पर टाक्सबार पर लाने के लिए सबसे पहले आप लोग को एप्लिकेशन को चूज करना परेगा गाइस यहां पर हम लोग एप्लिकेशन को यहां पर निकाल लेते हैं निकालने के बाद देख सकते हैं यहां पर से जो भी एप्लिकेशन आप लोगों को बाहर लिकालना तो यहाँ पर से आप लोगों को ढूंण लेना है तो ढूंदने के बाद देख सकते यहाँ पर जो मैं आप लोगों को आपप लोगों को बाहर प्रमे लाके दिखा देता हूँ आप लोगों को तो जीसिकि मुझे यह clock देख सकते clock को जो है यह आपर टास्क बर में लाना है तो मैं आपर clock पे जो है क्लिक कर दूँगा क्लिक करने के बाद यह आपर देख सकते गाइस एक option है यह आपर पिन टू टास्क बार देख सकते हैं अबर पिन टू टास्क बार को अप्शन अगर मैं इस पर क्लिक कर दूँगा तो देख सकते हैं क्लोग जो है या पर शो हो गया है तो ऐसे करके जो है आप लोग को टाक्स बार में आप लोग ला सकते हैं तो ऐसे करके जो है आप लोग इस तक के लिए बाई बाई